आज हम javascript में Boolean एंड Comparison ऑपरेटर क्या होते हैं ये सीखेंगे। तो फर्स्ट है Boolean. Boolean ये एक डेटा टाइप है जिसमें वैल्यू एक तो ट्रू होती है या फिर फॉल्स। जैसे कि अगर हम यहाँ पर एक वेरिएबल लेंगे let var one equal to suppose true. अब अगर हम इसका डेटा टाइप कंसोल करेंगे टाइप ऑफ var one, तो देखो यहाँ पर Boolean प्रिंट हुआ। अब अगर हम वैल्यू को फॉल्स कर देते हैं तो देखो अभी भी इसका डेटा टाइप Boolean ही प्रिंट हुआ, क्योंकि Boolean में ट्रू एंड फॉल्स ये दो वैल्यूज़ होते हैं। अब बात करेंगे Comparison ऑपरेटर की। तो अगर हमें किसी भी दो चीज़ों को कंपेयर करना हो तो हमें Comparison ऑपरेटर यूज़ करना होता है। Comparison ऑपरेटर में greater than, less than, greater than और equal to, less than और equal to, not equal to and double equal to operator use होते हैं। जैसे कि अगर हम यहाँ पर दो वेरिएबल लेंगे let num one equal to five and let num two equal to four, तो अगर हमें पता करना है कि क्या नम वन नम टू से बड़ा है तो हम सिंपली यहाँ पर क्या कर सकते हैं, num one greater than num two ये एक्सप्रेशन लिखेंगे तो ये या तो ट्रू रिटर्न करेगा या फिर फॉल्स। तो अब हम इसे एक न्यू वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं लेट रिजल्ट। अब अगर हम इसे कंसोल करेंगे तो देखो यहाँ पर ट्रू प्रिंट हुआ क्योंकि नम वन नम टू से बड़ा है। अब अगर हम यहाँ पर लेस देन ऑपरेटर यूज़ करेंगे तो देखो अब इसने फॉल्स रिटर्न किया क्योंकि नम वन नम टू से बड़ा है और हम चेक कर रहे हैं num one less than num two, तो इसलिए यहाँ पर इसने फॉल्स रिटर्न किया। ऐसे ही अब अगर हम यहाँ पर नम टू की वैल्यू को फाइव कर देते हैं तो देखो अभी भी ये फॉल्स रिटर्न कर रहा है क्योंकि यहाँ पर num one and num two की वैल्यू फाइव है, सेम है और हम चेक कर रहे हैं num one less than num two, तो इसलिए इसने फॉल्स रिटर्न किया। बट अगर हम यहाँ पर लेस देन और इक्वल टू ऑपरेटर यूज़ करेंगे तो देखो अब इसने ट्रू रिटर्न किया। अब अगर हमें दो वैल्यू के बीच इक्वालिटी चेक करनी है तो हमें यहाँ पर double equal to operator use करना होता है। जैसे कि अगर हम यहाँ पर num one double equal to num two लिखेंगे, अब अगर हम इसे कंसोल करते हैं तो देखो यहाँ पर ट्रू रिटर्न हुआ क्योंकि num one and num two की वैल्यू सेम है। अब अगर हम यहाँ पर नम वन की वैल्यू को डबल कोट्स में लिखते हैं, यानी कि ये वैल्यू का डेटा टाइप स्ट्रिंग हुआ, तो अगर हम यहाँ पर देखें तो ये अभी भी ट्रू ही रिटर्न कर रहा है। बट अगर हम नम वन की वैल्यू को ही चेंज कर देते हैं, सपोज़ सेवन करते हैं, तो देखो अब इसने फॉल्स रिटर्न किया, क्योंकि डबल इक्वल टू ऑपरेटर सिर्फ वैल्यू को ही कंपेयर करता है। अगर वैल्यू सेम हुई तो ये ट्रू रिटर्न करता है, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करता है। इसमें ये डेटा टाइप कंपेयर नहीं करता। एंड अगर हमें वैल्यू के साथ उसका डेटा टाइप भी कंपेयर करना हो तो हमें triple equal to operator use करना होता है। अब अगर हम num1 की वैल्यू को फिर से 5 सेट करते हैं एंड यहाँ पर डबल इक्वल टू की जगह triple equal to operator use करेंगे तो देखो अब कंसोल में फॉल्स रिटर्न हुआ, क्योंकि यहाँ पर num1 एंड num2 की वैल्यू तो सेम है बट इनका डेटा टाइप डिफरेंट है, तो इसलिए यहाँ पर फॉल्स प्रिंट हुआ। अब नेक्स्ट है not equal to operator. Not equal to operator में हम सिर्फ वैल्यू को कंपेयर कर सकते हैं। अगर वैल्यू डिफरेंट हुई तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं तो फॉल्स रिटर्न करेगा। इसमें ये डेटा टाइप कंपेयर नहीं करता। बट अगर हमें वैल्यू के साथ उसका डेटा टाइप भी कंपेयर करना हो तो हमें यहाँ पर not double equal to use करना होता है। तो पहले हम num1 की वैल्यू को चेंज कर देते हैं, सपोज 3। तो अब अगर हम यहाँ पर num1 not equal to num2 लिखेंगे, अब अगर हम इसे कंसोल करते हैं तो देखो कंसोल में ट्रू प्रिंट हुआ, क्योंकि num1 एंड num2 की वैल्यू डिफरेंट है। अगर ये दोनों वैल्यू सेम होती तो यहाँ पर नॉट इक्वल टू ऑपरेटर की वजह से फॉल्स प्रिंट हुआ होता। जैसे कि अगर हम num2 की वैल्यू को भी 3 कर देते हैं तो देखो अब यहाँ पर फॉल्स प्रिंट हुआ। और यहाँ पर भी अगर हम डबल इक्वल टू ऑपरेटर लगाते हैं, अब अगर हम num1 की वैल्यू को डबल कोट्स में लिखेंगे तो देखो यहाँ पर दोनों वैल्यू सेम है एंड एक वैल्यू डबल कोट्स में है, तो देखो कंसोल में ट्रू प्रिंट हुआ। आई होप आपको Boolean एंड Comparison ऑपरेटर कैसे यूज़ करना है ये समझ आया होगा। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then be happy, keep learning.